दोस्तों मैं सौरंबलिक आपसवी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ आज Test Your Knowledge में हम देखने वाले हैं 28 Most Important Question Answers जो की हर एक परिक्सा के लिए मैत पून रहेंगे ये मातर 10 मिनट की वीडियो होती है रात में 9 बजे Only Top Study यूटूब चैनल पर रेगुलर आती है आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें है देखे आज का हमारा Test Question है क्या आप जानते हैं कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगा कौन सा है इसका आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बोक्स में आंसर बताएंगे जो इसका सही उत्तर हैगा वो वीडियो के दुरान बताया जाएगा चलिए सुरू करते हैं जेलम कायूद किसने जीता था तो ये पहला कोशन है और मैं आसा करता हूँ कि इसका आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बोक्स में बताएंगे जेलम कायूद किसने जीता था तो ये जीता था सिकंदर ने यानि कि सी राइट आंसर हैगा पहले कोशन का सही उत्तर दूसरा कोशन है आजकल ई-बुक रीडर बहुत परसिद है क्योंकि ये परियोग में आसान, हलकी और आखों के लिए सुईदा जनक है इनमें परियोग की गई विसेश इंक यानि कि स्याही कोन सी है दूसरे कोशन का सही उत्तरेगा ई-स्याही यानि कि C is the right answer कोशन नबर टू का सही आंसर कोशन नबर थ्री है कोन सा सब्द समुदायों के कई पीडियों में जमा परमपरी ग्यान का सबसे अच्छा वर्णन करता है कोशन नबर थ्री का सही उत्तर हैगा लोक ग्यान यानि कि तीसरे कोशन का right answer ए हो जाएगा कोशन नबर फोर है भारत सरकार द्वारा रास्टे हरित प्रादिकरण की इस्थापना कब की गई थी 2010 में दोस्तो यानि कि कोशन नबर फोर का right answer सी हो जाएगा पाचवा कोशन है अंत्रिक्स के लिए उडान भरने वाला पहला वेक्ति कौन था पाचवे कोशन का सही उत्तर रहेगा यूरी गागरीन यानि कि B is the right answer तो पाचवे कोशन का सही उत्तर B हो जाएगा प्यारे दोस्तों अगर आप लोग किसी भी competitive exam की त्यारी करते हैं तो आप हमारी master pdf को ले सकते हैं मातर 170 रुपे में इस pdf के अंदर आपको सारे subject मिलेंगे पूरी lifetime के लिए मिलेंगे कितनी बार भी आप पढ़ सकते हैं pdf का link description box और हमारे whatsapp नंबर दोनों जगे मिलेगा link पर click करके payment करके आप pdf को प्राप्त कर सकते हैं चटा question है निमलिखित में से कौन सा संपर्क हीन protocol है सही उत्तर हैगा http यानि कि छटे question कराईट answer a हो जाएगा भारते सविधान का संदक्षक कोन है तो सही answer हैगा भारत के मुख्य नियादीस सात्वे question कराईट answer दोस्तो b हो जाएगा आठवा question है गांदी जी को सबसे पहले रास्पिता किस ने कहा था गांदी जी को सबसे पहले रास्पिता मेरे प्यारे दोस्तो सुभास चंद्र बोस जी ने कहा था आठवे question कराईट answer b हो जाएगा question number 9 है उर्जा का ऐसा ही मातरक j है और यह है समतुल्य है देखे यह जो लिखा है न दोस्तो 10 की पावर 6, 10 की पावर 7 10 की पावर 5 यह 105 नहीं है मतलब मैं बताना चाहरा हूँ कि यह पावर है इसमें तो इसका जो सही उत्तर हैगा वो रहेगा option C 10 की पावर 7 अर्ग ठीक है 10 की पावर 7 इस तरीके से तो right answer is C question number 10 है भारत में सबपर्थम चलाई गए train का क्या नाम था सही answer हैगा दोस्तो black beauty C is the right answer 11 question है निमलकित में से कौन सा अधिनियम परिशद को पहली बार के लिए budget संबंदी मामलों पर चर्चा करने की अनुमती देता है तो भारतिय परिशद अधिनियम 1892 में 11 question का राइट आंसर C हो जाएगा question number 12 है निमलकित में से कौन राज्य का एक अनिवार्य तत्व है दोस्तो राज्य का एक अनिवार्य तत्व है संपर्भुता, सरकार, छेत्र ये सबी 12 question का राइट आंसर D हो जाएगा ये है आपको याद रखता है question number 13 है गांदी जी का राजनेतिक गुरू किसे माना जाता है question number 13 का सही उत्तर रहेगा गोपाल किर्शन गोखले जी यानि कि A राइट आंसर हो जाएगा question number 14 है भारत सरकार का पर्थम विदी अधिकारी कौन है भारत का महानियवादी यानि कि 14 question का राइट आंसर B हो जाएगा question number 15 है किस हार्मोन को लडो या उडो हार्मोन कहा जाता है एड्रिनलीन हार्मोन को दोस्तो पंदरवे question का राइट आंसर B हो जाएगा यह आपको याद रखना है question number 16 है बाहरी कान का कठोर लचीला भाग किसका बना होता है उपास्ति का यानि कि C is the right answer भारत में सबपर्थम रेल की सुरुवात किसके सासन काल में प्रारंब होई थी सही उत्तर हैगा लोड डेलो जी के सासन काल में सतरवे question का राइट आंसर C हो जाएगा यह आपको याद रखना है अठारवा question है सतंत्र भारत में निमलिकित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थी अठारवे question का सही उत्तर हैगा सुचिता क्रिपलानी यानि कि B is the right answer कौन सा राज्य भारत की सबसे पूर्वी भाग पर इस्थित है दोस्तों सही उत्तर रहेगा अरणाचल परदेश यानि कि A is the right answer बीसवा question है भारत का रास्टे पूर्वी है तो सही उत्तर दोस्तों कमल हो जाएगा यानि कि A is the right answer 21 कोशन है क्या आप जानते हैं कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगा कौन सा है सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक भी करते चलिए अपने दोस्तों के साथ में सेयर करना और अभी तक जितनी भी वीडियो अपलोड हुई है उनकी प्लेलिस्ट बना के डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक दे दिया है वहाँ से सारी वीडियो देख सकते हैं ये कोशन मैंने आपसे स्टार्टिंग में टेस्ट कोशन में पूछा था इसका सही आंसर हैगा कानला बंदरगा यानि कि D is the right answer 22 वा कोशन है अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है राइट आंसर हैगा कोशीन को यानि कि C is the right answer 23 वा कोशन है चवालिसवे संसोधन के तहत कौन सा कानूनी अधिकार बन गया है संपत्ति का अधिकार दोस्तों यानि कि B राइट आंसर हैगा कोशन नमबर 24 है निमलिकित में से कोन भारते सविदान के अनुसार मोलिक अधिकार नहीं है तो दोस्तों राइट आंसर हैगा सूचना का अधिकार ये भी कोशन कई बार रिपीट होता है राइट आंसर इस B 25 है निमलिकित में से कोन सा परकार का सहरी इस्थानिये सासन निकाए नहीं है राइट आंसर हैगा जिला परिश्वत यानि की B is the right आंसर 26 कोशने सविदान की प्रारूप समीती के चैर्मेन कोन थे डोक्टर भीमराव अम्बेडकर जी यानि की A is the right आंसर विश्व परियवरन दिवस किस दिन मनायाग जाता है दूस्तों सही उतरेगा पांच जून को यानि की C is the right आंसर 28 कोशने किस भारतिय राज्य में सरवदिक छेत्र में 1 इस्थित है 28 कोशन का सही उतरेगा मध्यपरदेश यानि की D is the right आंसर तो देखिया 28 में से आप लोगोंने कितने कोशन की आंसर सही किये है कमेंट बोक्स में अपना स्कोर बतेगा बहरी कान का कठोर लचीला भाग किसका बना होता है या आपके लिए टेस्ट कोशन रखा गया है इसका भी आंसर आप सभी को ट्राइ करना और कमेंट बोक्स में बताने की कोशिस करने है सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कर दीजेगा चैनल पर नए है तो सबस्काइब भी जरूर कर देना ताकि आगया आने वाली कोई भी वीडियो मिसना हो और मास्टर पीडियो अभी तक नहीं ली है तो मात्र 170 रुपय में दोस्तों ओल सब्जेक्ट की मास्टर पीडियो आप पराप्त कर सकते हैं और मास्टर पीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स और हमारे वोटसप नंबर दोनों जगे मिलेगा लिंक पर किलिक करके पेमेंट करके आपको पीडियो पराप्त हो जाएगी ठीके मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में थेंकी सो मच बाइबाइ एवरिवान